हेलो एवरिवान गूड आफ्टरनून कैसे आप सब तो भई आज तारिक है एक नवंबर और आज है अरियाना दिवस और देखिए कोन आया है हमारे घर पे और टाइम देखिए बारा बज़ कर से पैतिस मिनट ओने वाले हैं और दूब बहुत अच्छे निकड़ी हुई है औ सब्सक्राइब आज बज़े मैं गई थी तो भई कल है हमारी योगी का जनम दिन दो नवंबर को और भई ज्यादा से ज्यादा कमेंट करके उसको अपना प्यार आशिरवात देना और भई ये क्या क्या आया है आज आई है मेरी दिवाली ये दूब बत्ती अगर बत्ती और ये जो के पैकेट तो ऐसे लेक्के आगए दे पावले पे देने का इनका कोई में रिजन नहीं होता तो ये तो रखे वे थे घर पे तो मम्मी ने दे दिये और इधर मैं कर रहे हैं रोटियों की तैयारी राय का मैंने बना दिया है और दूद गरम रखेंगे थोड़ी देर में पहले कर दिते हैं रोटियों की तैयारी आटा चांड दिया है योगी ने तो अभी बनाएंगे रोटि और भई आप सब कैसे हो और आज है दन तेरस नहीं कल है दन तेरस दो तारिकी दो दन तेरस की भी आप सब एको डेरो शुब कामना है और ये देखी दो डब्बे है मिठाई के एक में बर्फी है और एक में गुलाब जमून केड़ा और सेब ये भई गुलाब जमून योगी के फेवरेट है तो भई ये मिठाई का डब्बात हम बोग लगाने के लिए रखेंगे और गुलाब जमून खालेंगे और ये है मूँ ये चावल के पैकिट है दो इस सामान को भी सेट करेंगे चिन्नी है सुझी है और भाई जो खेल खेला रहते हैं वो है तो यह सब आया है दिपावली पर और भाई कुछ मनी मिल गई है हमें तो यह देखिए सुब दिपावली और एपी दिपावली योगी ने लिखा है और अब इशीद मिल रहे हूं आप से श्याम के टाइम और यहां मैं निकाल रहे हूं दूद क्योंकि कई दिन होए थे योगी टूशन से आ चुकी थी तो मैं कह रही थी कि योगी थोड़ी थी क्योंकि इसका पड़ा मर गया था इस वज़े से लेनी पड़ी और यह कुबर की एल है और जो यह आप देख रहे हूं यह रात को 9 बज़ी गेर के आई मैं भूल गई काम में लगई और यह सारे कपड़ों की लगानी है तो यह एल के आई मैं 9 बज़े क्योंकि तसला ब बरतन तो दूग गए हैं और ये कपड़े हैं और इन कपड़ों की लगाएंगे तह तो ये देखिए हैं हम उसम बिल्कुल किलियर हो रहा है आजकल और बै किलियर ही चाहिए तो निकाल लेते हैं दूद और ये देखिए राकेश के गर में निकल गया था साप साप कोई ज़् होता है चोटा हो या बड़ा ये देखिए ये देखिए भाई लड़ी लगा दिये आज हमने अपने इस घर पर सामने सामने और भाई ये पिछले सार लेक के आये थे तो कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी ये देखिए और जब लाइट बन दोती है तब भी जाद अच्छे लगती है क्योंकि वैसे तो दूर से वीडियो बनाएं तो अच्छे नहीं बन पारे थी रिफ्लेक्शन आ रहे थी लाइट की तो ये देखिए और ये देखिए भई मंदिर में भी एक लड़ी लगा दिये युगी ने पुर मंदिर के निच्छे ये आम करते हैं जोत दिपावली की तो ये बताईए मंदिर आपको कैसा लगा जरूर बताना कमेंट करके और इसकी लाइटे पर उन करते हूं ये देखिए इस तरह से है और ये लड़ी युगी ने ही लगाई है इसकी तो तीवे की